जिसमें कि सबसे ज्यादा इसमें एसेट्स लगा हुआ है एचडीएफसी बैंक में। तो पता है उसका प्रॉफिट 221% से भी ज्यादा का है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। तो देखो 21 साल में ही लाखों का अमाउंट यानी 12 लाख का इन्वेस्टमेंट अमाउंट है और 1 करोड़ से भी ज्यादा का प्रॉफिट दे रहा है। मैं ऐसे ही इस फंड में निवेश करने के लिए नहीं कह रहा हूं। नमस्कार दोस्तों, क्या आपको पता है 2024 में एसबीआई का बेस्ट SIP म्यूचुअल फंड कौन सा है? जी हां, आज का video SBI best SIP mutual fund plan का होगा। इस वीडियो में हम देखेंगे कि 2024 में SIP के लिए एसबीआई का बेस्ट म्यूचुअल फंड प्लान कौन सा है। और ऐसे ही नहीं भाई, हम लोग सारे पैमाने को देखेंगे कि अगर हम किसी sbi mutual fund को बेस्ट कह रहे हैं तो फिर क्यों कह रहे हैं, उसके पीछे क्या-क्या कारण हो सकता है, उसका नेट एसेट वैल्यू क्या है, उसका ग्रोथ हिस्ट्री क्या है, उसका फ्यूचर का ग्रोथ पोटेंशियल क्या होने वाला है, ठीक है जी, उसका फंड साइज कितना है, फंड मैनेजर का एक्सपीरियंस क्या है, एक्सपेंस रेशियो क्या है, एग्जिट लोड क्या है, हर एक पैमाने को देखेंगे जिससे आपको भरोसा हो सके कि सारे फंड को साइड रख के एसबीआई का ये वाला म्यूचुअल फंड जो है वो सबसे अच्छा रहने वाला है SIP के लिए। अब जैसे एसआईपी का एक एग्जांपल देखिए ना, एक एक हजार की SIP कितने कम समय के लिए किया जा रहा है और हमारा रिजल्ट यानी प्रॉफिट हमारा कितना आता है, 1 करोड़ से भी ज्यादा। भाई इतने कम समय में 1 करोड़ से भी ज्यादा प्रॉफिट ये वाला म्यूचुअल फंड देने वाला है। तो ऐसे और उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। यहां से आगे बढ़े उससे पहले एक बेलून सलाह है दोस्तों। देखो, आप किस स्कीम में निवेश करते हो ये मैं आपसे नहीं पूछ रहा। हो सके आप किसी एफडी स्कीम में निवेश करते हो, आरडी में निवेश करते हो, या फिर सुकन्या में निवेश करते हो, पेंशन में निवेश करते हो, किसी भी ऐसे स्कीम में आप निवेश करते हो जिसमें रिस्क बहुत ही कम है, लेकिन हाँ उसमें रिटर्न भी कम ही होगा, लगभग 6 7 8 परसेंट, बस उससे ज्यादा रिटर्न आपको नहीं मिलने वाला उन सारे स्कीमों में। लेकिन हाँ, अगर आप कैलकुलेट करके देखो ना, अगर हम महंगाई को देखें तो हमारा पैसा हर साल वैल्यू 6% का लूज करता है, ठीक है। आज हमारा 1 लाख है तो अगले साल हमारा 6% उससे कम होगा उसका वैल्यू, उस पैसे का वैल्यू। तो एक्यूरेट अगर हम कैलकुलेट करके देखें तो हमारा रिटर्न लगभग कितना हुआ, 1 से 2%, बस उससे ज्यादा रिटर्न हमारा नहीं होगा अगर हम नॉर्मल स्कीम में जिसमें रिस्क नहीं है उसमें अब निवेश करते हैं तब, ठीक है। लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत भी रिस्क लेना चालू कर दो, अगर थोड़ा बहुत आप रिस्क लो और म्यूचुअल फंड में निवेश करना शुरू करो तो पता है आप करोड़ों में खेलोगे, आपका प्रॉफिट करोड़ों में होगा। अब जो लोग निवेशक हैं, जो म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं किसी भी रूप से, वो हमारा कहने का मकसद समझ रहे होंगे। लेकिन जो लोग अभी तक नहीं करते हैं या फिर नए नए आए हैं या फिर म्यूचुअल फंड में आप निवेश करना चाहते हो, तो सबसे पहले आप एक डीमेट अकाउंट बना लो। वो किसी भी बैंक का बन सकता है, एसबीआई का बन सकता है, एचडीएफसी का, एचडीएफसी स्काई के नाम से आता है उसका बन सकता है, आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के नाम से बन सकता है। इसी तरह से मतलब सारे का हर बैंक का अलग अलग म्यूचुअल फंड्स का एक डीमेट अकाउंट होता है, उसमें आप डीमेट अकाउंट ओपन कर लो। लेकिन उसमें क्या होगा ना कि हर अलग अलग बैंक का सेपरेटली होता है। अगर आप एसबीआई में निवेश करना चाहते हो तब आपको एसबीआई के अंदर ही जाकर के उसमें निवेश करना होगा, एसबीआई अकाउंट के अंदर जाकर के, जो एसबीआई का डीमेट अकाउंट होता है। अब चूंकि अलग अलग बैंकों का म्यूचुअल फंड है तो अलग अलग बैंकों के डीमेट अकाउंट से जाकर ही वो उस पर invest किया जा सकता है। लेकिन अगर जनरली सारे म्यूचुअल फंड्स को आप एक जगह देखना चाहते हो तो उसके लिए आपको जैसे कि ग्रो हो गया, जीरोधा हो गया, एंजल वन हो गया, इस तरह का कई सारा डीमेट अकाउंट ओपन होता है। अब सारे का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बैंक वाला भी और नॉर्मली जीरोधा, ग्रो, ये सब का भी मैं डीमेट अकाउंट का जो लिंक होता है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप एक से दो स्टेप में आप वहां से अकाउंट ओपन कर सकते हो। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, इसे स्पॉन्सर्ड मत समझना, लेकिन आपके लिए यानी आपको आसानी हो सके इसके लिए मैं आपको बता रहा हूं कि एसबीआई, एचडीएफसी ये सबसे सारा मतलब अच्छा ही है कि आप ग्रो या जीरोधा या एंजल वन ये सब में आप अकाउंट ओपन कर लो और सारे म्यूचुअल फंड्स को आप एक जगह देख सकते हो। जरूरी नहीं है कि आप एसबीआई में ही निवेश करो, अब हो सके आपका मन हो एचडीएफसी में निवेश करने का तो फिर आपको एचडीएफसी का अकाउंट ओपन करना होगा। इसलिए नॉर्मली सारे को एक जगह रख करके आप अगर ग्रो अकाउंट यूज करते हो तो फिर सारे म्यूचुअल फंड्स आपको वहीं मिल जाएंगे। अगर जीरोधा यूज करते हो सारे म्यूचुअल फंड्स आपको वहीं मिल जाएंगे, या फिर इससे इससे हटके और अलग-अलग तरीके से भी निवेश किया जा सकता है, जैसे स्टॉक्स में निवेश किया जा सकता है, आप ट्रेडिंग कर सकते हो, इन सारे ऐप पर भी ये सब कुछ किया जा सकता है। ऐसे आपका मन है तो अकाउंट ओपन करना, नहीं मन है तो मत करना, ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। देखो भाई, net asset value, fund size, expense ratio, fund manager experience, growth history, future का ग्रोथ पोटेंशियल, हर एक मुद्दे को हमने ध्यान में रखा है और हर एक मुद्दे को ध्यान में रखते हुए हमने इस म्यूचुअल फंड को एसबीआई के अंदर बेस्ट रखा है। ठीक है जी, SBI contra direct plan growth हमने इस म्यूचुअल फंड को बेस्ट पे रखा है। क्यों रखा है जी? इसका फंड साइज कितना है? तो इसका फंड साइज है इक्कीस हजार चार सौ इक्यासी करोड़ का। देखो फाइव स्टार रेटिंग इसे मिला है। मिनिमम आप यहाँ 500 की SIP से अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। इसका एक्सपेंस रेशियो की अगर हम बात करें तो एक्सपेंस रेशियो कितना है? 0.69%। अगर 1% से कम रहता है एक्सपेंस रेशियो तो बहुत अच्छा चीज है, 1% से कम ही होना चाहिए। ठीक है भाई, इसके बाद अब हम इसके एनुअलाइज रिटर्न को समझते हैं। ठीक है, अब जैसे कि इसका तीन साल का एनुअलाइज रिटर्न कितना है, पहले इसका नेट एसेट वैल्यू हम देख लेते हैं। तो तीन साल पहले इसका नेट एसेट वैल्यू कितना था? 145 रुपए, यानी 145 रुपए का एक नेट एसेट का वैल्यू था। ठीक है, और आज के डेट में इसका नेट एसेट वैल्यू कितना है? तीन सौ बयालीस रुपए कुछ पैसे, यानी तीन सौ चालीस रुपए से तीन सौ पैंतालीस रुपए के बीच का इसका नेट एसेट वैल्यू हो चुका है। इस बीच तीन साल में इसने पूरा टोटल रिटर्न कितना दिया है? बत्तीस परसेंट से भी ज्यादा का रिटर्न है तीन साल का एनुअलाइज रिटर्न, यानी हर साल का रिटर्न। देखो रिटर्न को आप समझो, ग्राफ के दौरान जिस रिटर्न की बात होगी वो होगा एनुअलाइज रिटर्न, और फिर एग्जाम्पल के दौरान जिस रिटर्न की बात होगी वो होगा एब्सोल्यूट रिटर्न। ठीक है जी, अब जैसे कि इसका पांच साल का कितना रिटर्न है, पांच साल का नेट, पांच साल पहले का नेट एसेट वैल्यू था एक सौ सात रुपए, यानी एक सौ पांच से एक सौ दस रुपए के बीच में, और आज के डेट में इसका नेट एसेट वैल्यू कितना है? तीन सौ चालीस से तीन सौ पैंतालीस रुपए के बीच का इसका नेट एसेट वैल्यू भाई। इस बीच यानी पांच साल का टोटल एनुअलाइज रिटर्न कितना है? छब्बीस से साढ़े छब्बीस परसेंट के बीच का इसका टोटल एनुअलाइज रिटर्न है पांच साल का। अगर हम इसके एक साल के रिटर्न को देखें तो एक साल का रिटर्न है इकतालीस परसेंट से भी ज्यादा, यानी इकतालीस परसेंट के लगभग इसका एक साल का रिटर्न है भाई। इसी तरह से ऑल ओवर जब से ये फंड चल रहा है, जब से लेकर अब तक इस फंड ने 17% से ज्यादा का रिटर्न दिया है, 17% से ज्यादा का रिटर्न दिया है इस फंड ने, यानी SBI contra direct plan growth ने जब से इस ये फंड चल रहा है। कब से फंड चल रहा है भाई? तो ये फंड चल रहा है 2013 से। 2013 से लेकर अब तक इस फंड ने हर साल करके 17%, 17%, 17% का रिटर्न इस फंड ने ऑल ओवर दिया है। अब मान लिया जाए, अब हम लोग इसके देखते हैं होल्डिंग को, कि अगर हम इस फंड में पैसे जमा करते हैं या निवेश करते हैं तो इस फंड का पैसा कहां कहां जाता है, फंड मैनेजर जो है वो फंड मैनेजर कहां कहां पैसा लगाता है। तो भाई अगर होल्डिंग की बात करें तो टोटल 92 कंपनियों में हमारा होल्डिंग है। ये फंड का जो होल्डिंग है टोटल 92 कंपनियों में है, जिसमें कि सबसे ज्यादा इसमें एसेट्स लगा हुआ है एचडीएफसी बैंक में, 4.17% एसेट्स लगा हुआ है एचडीएफसी बैंक में। इसके बाद जेल इंडिया में 3.11% है, एसबीआई में है 3.06% है, ठीक है। इसी तरह से कॉग्निजेंट टेक्नोलॉजी में 2.89% इसका जो एसेट्स है वो लगा हुआ है, आईसीआईसीआई बैंक है, पंजाब नेशनल बैंक है, उसी तरह से बायोकॉन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। टोटल 92 कंपनी है। 92 में अगर हम इसे सेक्टर वाइज देखें, देखो अगर हम इसे सेक्टर वाइज देखें तो फिर सबसे ज्यादा पैसा आप यहां देख सकते हो ये फाइनेंशियल सेक्टर है, इसमें लगा हुआ है जी, ठीक है। इसके बाद एनर्जी सेक्टर में है 16.5% एसेट्स जो है वो लगा हुआ है। इसके बाद कुछ अदर्स कंपनियों को मिला करके 14.7% लगा हुआ है। फिर टेक्नोलॉजी सेक्टर में लगा हुआ है 9%, उसके बाद मेटल्स एंड माइनिंग में लगा हुआ है 8.3%, हेल्थ केयर में 8.3%, कंस्ट्रक्शन में 7.9%। इसी तरह से ये सारा आंकड़ा आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो, ठीक है भाई। अच्छा, ये सारा तो इक्विटी में लगा हुआ है, तो हमारा डेप्थ में देखो 4.5% लगा हुआ है और कैश के रूप में 3.1% लगा हुआ है। यानी टोटल हमारा इतना जो इक्कीस हजार चार सौ बयासी करोड़ का जो हमारा टोटल अमाउंट है, इसका जो फंड साइज है वो कहां कहां निवेश है वो फंड मैनेजर ने यहां बता रखा है। अच्छा, अब हम लोग एब्सोल्यूट रिटर्न को समझते हैं, ठीक है। बस छोटा सा एग्जांपल से एब्सोल्यूट रिटर्न को समझते हैं। इसका अगर मान लिया जाए तीन साल पहले इसमें पांच पांच हजार रुपए कोई निवेश करता है, SIP करता तीन साल पहले, तो इस पता है तीन साल में इसका टोटल रिटर्न एब्सोल्यूट रिटर्न कितना होता अब तक का, यानी तीन साल पहले अगर निवेश करता तो बावन परसेंट का रिटर्न अब तक उसे मिलता और एक लाख अस्सी हजार रुपए यानी पांच पांच हजार करके तीन साल तक एक लाख अस्सी हजार रुपए उनका निवेश अमाउंट हो जाता और उन्हें रिटर्न कितना मिलता भाई, दो लाख तिहत्तर हजार सात सौ कुछ रुपए उन्हें रिटर्न मिलता, ठीक है जी। उसी तरह से अगर कोई बंदा पांच साल पहले इसमें SIP किया होता तो उसका टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो जाता तीन लाख रुपए, पांच पांच हजार की SIP अगर करता तो अब उसका रिटर्न उसका कितना हो जाता, एक सौ अठारह परसेंट से भी ज्यादा का रिटर्न है। देखो आप यहां देख सकते हो एक सौ अठारह परसेंट से भी ज्यादा का रिटर्न SIP पे मिल रहा है। तीन लाख का अमाउंट छह लाख पचपन हजार से भी ज्यादा हो जाता। अच्छा, अब अगर कोई वन टाइम invest करना चाहे, देखो SIP के लिए तो अच्छा फंड है ही, लेकिन इसके साथ साथ ये लमसम इन्वेस्टमेंट के लिए भी बहुत अच्छा फंड है, ठीक है भाई। अब मान लिया जाए पांच साल के लिए कोई इसमें वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहे तो पता है उसका प्रॉफिट, तो पता है उसका प्रॉफिट दो सौ इक्कीस परसेंट से भी ज्यादा का है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। देखो अभी हमने एब्सोल्यूट रिटर्न को समझा, ये सारा जो एग्जाम्पल है ना वो एब्सोल्यूट रिटर्न का एग्जाम्पल है, ठीक है।
जैसा कि हमने कहा था कि ग्राफ के दौरान जिस रिटर्न की बात होगी वो होगा एनुअलाइज रिटर्न, और अभी जिस रिटर्न की बात होगी एग्जाम्पल के दौरान वो होगा एब्सोल्यूट रिटर्न। लेकिन देखो अब हम लोग एनुअलाइज रिटर्न्स की ओर चलते हैं। एनुअलाइज रिटर्न से अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल को देखते हैं। अब जैसे कि मान लिया जाए, इसमें हम देखते हैं एनुअलाइज रिटर्न के जरिए कि मान लिया जाए कोई बंदा इस फंड में पांच पांच हजार की SIP स्टार्ट करता है, ठीक है, कितने साल के लिए पांच पांच हजार की SIP स्टार्ट करता है, मान लिया जाए पंद्रह साल के लिए। देखो हम छोटा छोटा दो चार एग्जाम्पल लेंगे और उस पर कंपाउंडिंग का पावर को समझेंगे। उसी दो चार एग्जाम्पल में हम लोग कंपाउंडिंग के पावर को समझेंगे कि कितना कम समय में हमारा जो पैसा है, हमारा हजार हजार का जो अमाउंट है, जितना हम लोग हजार हजार रुपए invest करने वाले हैं, वो कितने कम समय में करोड़ों का अमाउंट छूता है, वो हम दो चार एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। तो पंद्रह साल के लिए पंद्रह साल का यहाँ टाइमिंग लेते हैं, टाइम पीरियड। सबसे पहला एग्जांपल हम पंद्रह साल पे ही रखेंगे। अच्छा देखो अभी रिटर्न हमें कितना मिल रहा है एसबीआई कॉन्ट्रा फंड में, अब ये हम गौर कर लेते हैं। हमारा टोटल एनुअलाइज रिटर्न अभी क्या है, सत्रह point one three, seventeen point one three percent का रिटर्न है। हम लोग रखते हैं सेवनटीन परसेंट, ठीक है, ना ज्यादा ना कम, हम लोग सेवनटीन परसेंट रखते हैं, ठीक है भाई, कि सेवनटीन परसेंट का रिटर्न हमें मिल रहा है इस फंड में, सेवनटीन परसेंट। चलिए तो अब हमारा रिटर्न कितना हो गया, देखो नौ लाख का तो इन्वेस्टमेंट हो गया, पांच पांच हजार रुपए, पांच पांच हजार रुपए कर करके अगर हम पंद्रह साल तक निवेश करते हैं तो हमारा टोटल जो हो गया अमाउंट, इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो गया नौ लाख रुपए, और हमारा टोटल रिटर्न कितना हुआ, बत्तीस लाख चौवालीस हजार रुपए से भी ज्यादा हमारा रिटर्न हुआ। और उसका टोटल वैल्यू यानी जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है और रिटर्न है उसे अगर टोटल कैलकुलेट करें तो इकतालीस लाख से भी ज्यादा का हमारा प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है भाई। इसके बाद अब हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं किसका मान, अब हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं इक्कीस साल का, छोटा एग्जाम्पल लेते हैं, तीन चार एग्जाम्पल में ही हम लोग समझ जाएंगे कि कंपाउंडिंग का पावर क्या है, ठीक है। इक्कीस साल का एग्जाम्पल लेते हैं। देखो जैसा कि आप लोग देख सकते हो पांच पांच हजार का अमाउंट अगर सत्रह परसेंट एसबीआई कॉन्ट्रा फंड है तो सेवनटीन परसेंट का ऑल ओवर रिटर्न दे रहा है जब से ये फंड चल रहा है, ठीक है। इक्कीस साल के लिए अगर हम इसमें निवेश करते हैं, इक्कीस साल कुछ नहीं लगता भाई, समय बीतने में कुछ नहीं लगता। अगर हम देखो इक्कीस साल के लिए ही निवेश करते हैं ना, तो देखो इक्कीस साल में ही लाखों का अमाउंट यानी बारह लाख का इन्वेस्टमेंट अमाउंट है और एक करोड़ से भी ज्यादा का प्रॉफिट दे रहा है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो एक करोड़ सात लाख का प्रॉफिट दे रहा है भाई। मैं ऐसे ही इस फंड में निवेश करने के लिए नहीं कह रहा हूं। देखो अब हम लोग एक एक हजार का एग्जाम्पल लेते हैं, एक हजार का एग्जाम्पल हम लोग लेकर के चलते हैं छब्बीस साल के लिए, ठीक है। छब्बीस साल के लिए हम एक हजार का एग्जाम्पल लेते हैं। हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट क्या हो गया, देखो आप कंपाउंडिंग समझो, कंपाउंडिंग होता क्या है। हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट हो जाएगा एक एक हजार, एक एक हजार करके अगर हम छब्बीस साल तक हर महीने जमा करते हैं तो हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा तीन लाख बारह हजार रुपए, ठीक है। उस पर हमें रिटर्न कितना मिल रहा है, तिरेपन लाख से ज्यादा का रिटर्न मिल रहा है, ऑलमोस्ट चौवन लाख का रिटर्न आपको मिलने वाला है, ठीक है। अगर इसे हम बढ़ा करके कर देते हैं तीस साल, तो देखो एक करोड़ का आंकड़ा पार कर जाता है। देखो तीस साल बीतने में कुछ नहीं लगता, कहने को बहुत कुछ लगता है, तीस साल बीतने में कुछ नहीं लगता, साल दर साल कैसे बीतता है पता नहीं चलता है। अगर हम तीस साल के लिए बस एक हजार की SIP करते हैं ना, तो देखो हमारा तीन लाख साठ हजार का इन्वेस्टमेंट अमाउंट कितना में बदल जाता है, एक करोड़ से भी ज्यादा में बदल जाता है भाई। अगर हम तीन एक एक हजार के बजाय अगर इसे हम पांच पांच हजार ही रहने देते हैं और सेवनटीन परसेंट का रिटर्न है, चूंकि एसबीआई कॉन्ट्रा फंड है, अब तक का सेवनटीन परसेंट का रिटर्न है, तो देखो 18 लाख का इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा, लेकिन पांच करोड़ से भी ज्यादा का आपको रिटर्न मिलने वाला है, ऑलमोस्ट साढ़े पांच करोड़ का रिटर्न आपको मिल रहा है। तो देखो ये कंपाउंडिंग का पावर है, ऐसा नहीं है कि ये स्टार्टिंग में ही हो गया। देखो अब जैसे जैसे साल बढ़ाओगे ना, जैसे जैसे समय बढ़ाओगे, देखो सात करोड़ हो गया बत्तीस साल में, तैंतीस साल में हो गया आपका साढ़े नौ करोड़, सवा नौ करोड़ के लगभग। इस तरह से अब देखो समय कम चुनोगे, मान लीजिए दस साल का समय चुनते हो कि हमें दस साल तक ही invest करना है हर महीने करके, तो देखो नौ लाख का ही रिटर्न आपको मिलेगा। अगर हम चौदह साल तक रखते हैं छब्बीस लाख का रिटर्न मिल रहा है। इस तरह से समय जैसे जैसे बढ़ाओगे ना, वैसे वैसे आपका रिटर्न और प्रॉफिट इतना ज्यादा होगा कि आप सोच नहीं सकते। देखो भाई एसबीआई के अंदर सिर्फ कॉन्ट्रा डायरेक्ट प्लान नहीं है जिसका रिटर्न बहुत अच्छा है या फिर ठीक ठाक है जिसपे आप लोग निवेश कर सकते हो, ठीक है जी। बल्कि एसबीआई के अंदर एसबीआई इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है, एसबीआई स्मॉल कैप फंड है, SBI magnum mid cap fund है, एसबीआई पीएसयू फंड है। ये सारा फंड भी है जो कि जिसका रिटर्न अच्छा है, जिसपे आप लोग निवेश कर सकते हो। लेकिन पता है SBI magnum mid cap fund को हमने इसलिए रखा है क्योंकि हर एक पहलू को जब आप उठा करके देखोगे ना, अब जैसे कि उठाओ आप इंफ्रास्ट्रक्चर फंड को, इंफ्रास्ट्रक्चर फंड को आप उठा करके देखो कि देखो ये रिटर्न तो अच्छा मिल जाएगा आपको, लेकिन ये मात कहां खाता है? देखो ये मात खाता है एक्सपेंस रेशियो में, इसका एक्सपेंस रेशियो देखो ज्यादा है, ठीक है। ये पता है, फिर देखो ये मात कहां खाता है, इसका ऑल ओवर एनुअलाइज रिटर्न को चेक करना, इसमें मात खाता है, रेटिंग में मात खाता है। तो मतलब इन सभी चीजों को हर पहलू को देखना होता है ना, इसलिए मैं किसी को भी बेस्ट कहता हूं, ठीक है। ऐसे अगर आपका मन हो, मान लिया जाए किसी अदर म्यूचुअल फंड में निवेश करने का एसबीआई के, तो फिर इन सारे म्यूचुअल फंड को भी आप रख सकते हो, ये भी एक हद तक अच्छा फंड है, ठीक है जी। लेकिन हाँ, मैंने एसबीआई के इस म्यूचुअल फंड को इसलिए रखा है क्योंकि हर पहलू को देखना होता है, इसलिए हमने SBI contra direct plan growth को रखा है। अगर आपका मन हो किसी अदर फंड में निवेश करने का तो आप वहां कर सकते हो। तो ये पूरा डिटेल था दोस्तों SBI best SIP mutual fund का। हमें उम्मीद है कि आपने इन सारे पहलुओं को अच्छे से समझा होगा, अच्छे से देखा होगा, हर एक आंकड़ा आपने भी देखा होगा। अब ये समझने में कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कि किस म्यूचुअल फंड में निवेश करना है या फिर एसबीआई के किस म्यूचुअल फंड में निवेश नहीं करना है। इसके बावजूद अगर कोई सवाल आपके पास हो इस वीडियो से रिलेटेड, इस टॉपिक से रिलेटेड, तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, भाई देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।